हेलो दोस्तों, मैं kamaljeet sir, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। प्राथमिक शिक्षक नियोजन से संबंधित आज 15 जून के के पेपर में ये न्यूज़ छपा है और न्यूज़ है कि 18 माह के डीएलएड डिग्री वाले आज से देंगे आवेदन। क्या है न्यूज़, वो हम पूरे विस्तार में आपको बताते हैं। इसमें एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है जो आपको कुछ हद तक राहत पहुंचाएगा आवेदन प्रक्रिया में। तो शिक्षा विभाग की तरफ से संशोधित शेड्यूल के मुताबिक छठे चरण के प्राथमिक शिक्षक नियोजन के लिए आवेदन की प्रक्रिया 15 जून से शुरू हो रही है, जो कि आज है। आज से आवेदन की प्रक्रिया शुरू है, जो 14 जुलाई तक आवेदन की प्रक्रिया होगी और 14 जुलाई तक आवेदन लिए जाएंगे। प्राथमिक शिक्षक निदेशक रंजीत कुमार सिंह ने साफ शब्दों में कहा है कि पूरी पारदर्शिता पूरी पारदर्शिता बरतने के निर्देशक प्राथमिक शिक्षक ने दिए हैं, यानी पूरी पूरे 100% शुद्ध होंगे। करीब दस हज़ार नियोजन इकाई पूरे बिहार में दस हज़ार नियोजन इकाइयों के समक्ष ये आवेदन दिए जाने, यानी दस हज़ार नियोजन इकाइयाँ बनेगी जिसमें आप आवेदन कर सकते हैं। एन आई ओ एस से अट्ठारह माह के डिग्रीधारी भी कर सकते हैं। आवेदन के लिए मान्य माने जा रहे हैं जिन्होंने जुलाई में, यानी जिन्होंने जुलाई में डिग्री ली हो वो, या जो जो जुलाई में सीटेट पास हो वो। लेकिन दिसंबर वाले लोग जिन्होंने दिसंबर में सीटेट की परीक्षा पास की है उनके लिए थोड़े दुखद समाचार है, वो इस प्रक्रिया में आवेदन नहीं कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, बहुत सारे दिसंबर वाले जिन्होंने दिसंबर में सीटेट की परीक्षा पास की है वो हाई कोर्ट जा चुके हैं। अब बाकी फैसला हाई कोर्ट के हाथों में, हाई कोर्ट क्या फैसला देता है उसके बाद सरकार क्या निर्णय लेती है वो बात की बात है। और साथ ही साथ इसमें जो आज के लिए मैं बता रहा था कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो आपके लिए न्यूज़ है वो ये न्यूज़ है कि अगर आप किसी विशेष वजह से आवेदन के लिए पंचायत नहीं पहुँच पा रहे हैं या अगर आपको पंचायत जाने में दिक्कत हो रही है या पंचायत तक नहीं पहुँच पा रहे हैं तो उसके लिए आवेदन ब्लॉक स्तर पर, यानी जो पंचायत स्तर पर आवेदन करना है और नहीं जा पाते हैं, अगर आप ब्लॉक जा रहे हैं तो ब्लॉक में ही जाकर आप आवेदन कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी राहत है आवेदनकर्ताओं के लिए, अभ्यर्थियों के लिए, यानी आपको आवेदन के लिए टोटल व्यवस्था आपको ब्लॉक स्तर पर ही कर दी गई है। साथ ही साथ दोस्तों, शेड्यूल का पालन नहीं करने पर, यानी साफ शब्दों में सरकार के द्वारा कहा गया है कि जो सरकार ने शेड्यूल जारी किया है ये नियोजन प्रक्रिया उसी शेड्यूल के अंतर अंदर हो जानी चाहिए। अगर इस शेड्यूल प्रक्रिया के अंदर नहीं होगी तो जो भी नियोजन इकाइयाँ हैं उस पर कड़े रुख अपनाया जाएगा, ऐसा प्राथमिक शिक्षक नियोजक महोदय का कहना है। साथ ही साथ दोस्तों, इस बारे में मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहता हूँ कि जिन लोगों को कितनी सीटें हैं इसमें और इन सब चीज़ों के बारे में जानना हो वो थोड़ा वेट करे।
वो थोड़ा वेट करें, क्योंकि जिला शिक्षा पदाधिकारी, हर ज़िले के शिक्षा पदाधिकारी ने अपने कर्मियों को ये निर्देश दे दिया है कि रोस्टर तैयार कर लिया जाए, किस प्रखंड में, किस पंचायत में कितनी सीटें हैं। ये रोस्टर जैसे ही अपने जो भी ज़िला है अपने अनुसार, जो भी ज़िला अपने टाइमिंग के अनुसार निकालेगा, उस रोस्टर में आपको पता चल जाएगा कि वहाँ कितनी सीटें हैं सीटें हैं। और ये पूरी प्रक्रिया ढाई महीने के अंदर समाप्त करने का सरकार ने प्रण लिया है। अब देखते हैं कि सरकार अपने प्रण पे कितने दिनों तक अडिग रहती है। ये आज का न्यूज़ है दोस्तों। Thank you very much दोस्तों।